वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करेंगे, आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आने के बाद गाइज आपको जो है तीन प्रोसेस दिखाया जाता है। तीन स्टेप में जो है आपका credit card अप्रूव हो जाता है। फर्स्ट में जो है आपको अपना पर्सनल डिटेल्स कंप्लीट करना होता है। उसके बाद गाइज आपको आपका कार्ड दिखाया जाएगा। उसके बाद गाइज आप कार्ड के साथ ई साइनिंग होंगे। ई साइनिंग के बाद जो है आपका केवाईसी कंप्लीट कराया जाएगा। सिंपली केवाईसी कंप्लीट होता है, उसके बाद गाइज आपको जो है कार्ड मिल जाती है। सबसे पहले जो है यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स पूछा जाता है, तो पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे हम कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पे अपने नाम के पीछे जो भी लगाते हैं मिस्टर मिसेस सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद first name, middle name, last name fill up करेंगे। आपके पैन कार्ड पे जो नेम दिया गया वही नेम आपको यहाँ पे फिलअप करना है। यहाँ पे जो है ईमेल आईडी फिलअप करके मोबाइल नंबर आपको डाल लेना है। उसके बाद गाइज यहाँ पे जो है करेंट पिन मांगा जाता है, यानी कि गाइज जिस जगह पे आप रहते हैं उस जगह का पिन कोड आपको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद गाइज आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो है पैन कार्ड का नंबर मांगा जाता है। पैन कार्ड का नंबर जो है आपके पैन कार्ड के ऊपर दिया रहता है, सिंपली फिलअप कर देना है। उसके बाद गाइज डेट ऑफ बर्थ आपके पैन कार्ड के ऊपर दिया रहता है, डेट ऑफ बर्थ फिलअप कर देना है। यहाँ पे रेसिडेंटल इंडियन है, इंडिया रहने देना है। उसके बाद गाइज इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको टर्म एंड कंडीशन मिलता है, इस टर्म एंड कंडीशन को टिक करना है। उसके बाद गाइज नीचे जो है आपको रजिस्टर का बटन मिलता है, सिंपली गाइज आपको जो है रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। रजिस्टर पे क्लिक करते हैं, आपके मोबाइल नंबर पे जो है ओटीपी भेजा जाता है। ओटीपी को जो है आपको यहाँ पे फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद गाइज आपको जो है वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देना है। सिंपली आप वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते हैं। उसके बाद गाइज आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होता है। अब यहाँ पे जो है आपको अपना ऑक्यूपेशन चूज करना है। आप सैलरीड पर्सन है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ग्रेस मंथली इनकम आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। मंथली फिलअप करने के बाद नीचे जो है कुछ कंपनीज का नाम दिया जाता है। अगर आप इस कंपनी के साथ टाइप अप करना चाहते हैं तो इस बॉक्स में टिकअप करेंगे, नहीं तो नीचे आपको रेगुलर credit card का ऑप्शन मिलता है। सिंपली रेगुलर credit card आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद गाइस आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे पूछा जाता है कि आप जो है एग्जिस्टिंग कस्टमर है, यानी कि बैंक ऑफ बड़ौदा में आपका अकाउंट है, तो यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे पूछा जाता है कि अगर आपके पास दूसरा कोई credit card है तो यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे, नहीं है तो सिंपली नो पे क्लिक करेंगे। सिंपली यहाँ पे हम नो सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके नीचे यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे अब रेसिडेंटल एड्रेस फिलअप करना होता है। रेसिडेंटल एड्रेस में आपको address line one, address line two मिल जाता है, इसको आप फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे लैंडमार्क मिल जाता है, लैंडमार्क फिलअप करेंगे। यहाँ पे पिन कोड दिया गया है, पिन कोड आपको फिलअप करना है, सिटी फिलअप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद अगर आप यहाँ पे एडिशनल डिटेल्स देना चाहते हैं तो यहाँ पे दूसरा भी डिटेल्स डाल सकते हैं। अगर आप जो है ऊपर वाले जगह पर रहते हैं तो यहाँ पे इस बॉक्स में टिक करेंगे, नहीं तो सिंपली जो है इसको खाली छोड़कर आप अपना ऑफिस या जहाँ पे रहते हैं उसका भी एड्रेस नीचे आप फिलअप कर सकते हैं। फिलअप करने के बाद आपको कंटिन्यू का बटन मिलता है, सिंपली गाइज कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है।
कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे जो है बोला जाता है please provide your employ details, यानी कि यहाँ पे जो है एम्प्लॉय डिटेल्स देना है। यहाँ पे अगर आप सैलरी सेलेक्ट किए होंगे तो यहाँ पे कंपनी नाम फिलअप करना होगा। उसके बाद आप कंपनी में कौन सा जॉब करते हैं आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद नीचे जो है यहाँ पे बताना होगा कि आप जो है कितने दिन के लिए यहाँ पे वर्क करेंगे, वो चीज़ आपको यहाँ पे बताना होगा। आप नीचे आते हैं तो अपने ऑफिस का एड्रेस जो होता है, आपके कंपनी का जो एड्रेस होता है वो कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ पे फिलअप करना होता है। एड्रेस फिलअप करने के बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। यहाँ पे फाइनली जो है आपको कार्ड दिखाया जाता है। कार्ड आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है। एक कार्ड जो है आपको इजी कार्ड दिया जाता है। सिंपली आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे जो है फर्स्ट ईयर बिल्कुल फ्री दिया गया है, यानी कि गाइस बिना कोई यहाँ पे सब्सक्रिप्शन के आप इस कार्ड को यूज कर सकते हैं। यहाँ पे जो है दूसरा साल में जो है आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपये चार्ज किए जाते हैं। अगर आप यहाँ पे दस हज़ार से ऊपर का शॉपिंग कर लेते हैं इस कार्ड से तो बिल्कुल जो है आपको ये फ्री मिल जाता है, यानी कि गाइस लाइफ टाइम तक इस कार्ड को जो है आप फ्री यूज कर सकते हैं। दूसरा कार्ड जो है आपको ये मिल जाता है जिसका सब्सक्रिप्शन चार्ज जो है आपको सात सौ पचास रुपया होता है। इसमें भी जो है आपको फ्री मिल जाता है अगर आप शॉपिंग जो है सत्तर हज़ार से ऊपर करते हैं तो। तो गाइज यहाँ पे जो है आपको बहुत सारे कार्ड दिखाए जाएंगे। सिंपली गाइज आपको यहाँ पे अपना कार्ड सेलेक्ट करना है। यहाँ पे जो है मिनिमम फिक्स टोटल चीज़ जो है आपको यहाँ पे बताया जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे पेट्रोलियम पर अगर आप शॉपिंग करते हैं, ईएमआई किस्ती लेते हैं तो यहाँ पे जो है कुछ बेनिफिट मिल जाता है। गाइज यहाँ पे हम इजी कार्ड सेलेक्ट करते हैं। सिंपली इस कार्ड को जो है हम परचेस करते हैं। परचेस करने के लिए गाइज नीचे जो है कंफर्म का बटन मिलता है, सिंपली हम कंफर्म पे क्लिक कर लेते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो है अब यहाँ पे एडिशनल डिटेल्स मांगा जाता है। यहाँ पे जो है आपको अपना टाइटल सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे मैरिटल स्टेटस आपको बताना होगा। उसके बाद गाइज आपको जो है यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताना होगा। नीचे जो है अब आपको यहाँ पे अपना जो कार्ड पे नाम प्रिंट कराना चाहते हैं वो नेम आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे अल्टरनेट मोबाइल नंबर मांगा जाता है। सिंपली यहाँ पे ऑप्शनल है, होगा तो फिलअप करेंगे, नहीं तो इसको आप खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद गाइज आपको जो है यहाँ पे मदर्स नेम मांगा जाता है, मदर्स नेम आपको अपना फिलअप करना होगा। फादर्स नेम आपको यहाँ पे अपना फिलअप करना होगा। उसके बाद गाइज आपको जो है यहाँ पे सिलेक्ट करना है आप किस एड्रेस पे जो है एक कार्ड मंगाना चाहते हैं। यहाँ पे ऑप्शन से मिल जाता है आपको जो है परमानेंट एड्रेस है, ऑफिस है, आपको यहाँ पे अपना जो भी एड्रेस मंगाना चाहते हैं वो एड्रेस सेलेक्ट करेंगे। एड्रेस सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नॉमिनी डिटेल्स फिलअप करना है। नॉमिनी डिटेल्स फिलअप करना चाहते हैं तो यस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर लेंगे। नो पे क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे ऐड वन कार्ड का ऑप्शन आता है। ऐड वन कार्ड में आप एक्स्ट्रा credit card ऐड कर सकते हो अपने फैमिली मेम्बर के लिए। तो यहाँ पे अगर आप शेयर करना चाहते हो तो कर सकते हो, नहीं तो नो पे क्लिक कर कर आप सिंपली आगे बढ़ सकते हो। सिंपली गाइज यहाँ पे जो है हम नो सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद गाइज नीचे जो है यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिलता है, सिंपली सबमिट पे क्लिक कर लेते हैं।
सबमिट पे क्लिक करने के बाद अब गाइज यहाँ पे जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस शो होता है। अब यहाँ पे पूछा जाता है कि बैंक ऑफ बड़ौदा का credit card apply करने में कोई एग्जीक्यूटिव का सहारा लिया गया है। यहाँ पे नो सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो है हमारे सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। अब गाइस यहाँ पे जो है हमको कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जो कि यहाँ पे सबसे पहले फोटोग्राफ है, उसके बाद यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ है। आइडेंटिटी प्रूफ में passport, Aadhaar, PAN, driving licence, voter ID card यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे करेंट एड्रेस दिया गया है। करेंट एड्रेस अगर आपके पास है तो यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। नीचे जो है इनकम प्रूफ दिया गया है। तो गाइज यहाँ पे जो है आपको कोई आईटीआर या कोई स्लिप यहाँ पे अपलोड नहीं करना है। आप सिंपली अपने बैंक पासबुक के लास्ट सिक्स मंथ का पेज जो है यहाँ पे अपलोड कर देंगे। उसके बाद नीचे जो है आपको सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन आता है, इसको जो है आपको एक्सेप्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे एक पेज आती है, इस पेज को जो है कम्प्लीटली रीड करना होता है। तो सिंपली इस पेज को आप एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद गाइज यहाँ पे आधार कार्ड के साथ जो है ई साइनिंग होता है। सिंपली नाउ पे क्लिक करेंगे। नाउ पे क्लिक करते हैं। उसके बाद नीचे देखेंगे तो यहाँ पे प्रोसीड का बटन मिलता है। सिंपली गाइज आपको जो है प्रोसीड पे क्लिक कर लेना है। आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइज आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। टर्म एंड कंडीशन को अप्लाई करके सिंपली यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है कंप्लीटली आपको अपना आधार नंबर फिलअप करना होता है। सिंपली आधार नंबर जो है आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना है। सेंड ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हैं, आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होता है उस पर ओटीपी भेजा जाता है। ओटीपी को जो है यहाँ पे फिलअप करके आपको वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना होता है। सिंपली वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो है आपका सक्सेसफुली सबमिटेड हो जाती है। यहाँ पे जो है अब आपको वीडियो केवाईसी करनी है। वीडियो केवाईसी करने के लिए जो है आपको नाउ पे क्लिक करना होगा। आप नाउ पे क्लिक करेंगे, डायरेक्ट वीडियो केवाईसी जो है बैंक ऑफ बड़ौदा के एग्जीक्यूटिव के पास कनेक्टेड हो जाती है। सिंपली आप जो है यहाँ पे अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट करेंगे। उसके बाद गाइज आपको जो है अड़तालीस घंटा बाद जो है कंफर्मेशन का मैसेज आ जाती है। अगर आपका कार्ड अप्रूव होता है तो आपके मैसेज के थ्रू जो है जानकारी दे दिया जाता है। अब गाइज हम बात करें वीडियो केवाईसी के बारे में, तो गाइज वीडियो केवाईसी के लिए जो है आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आपके हाथ में एक सादा पेपर होना चाहिए जिस पे सिग्नेचर करके दिखा दे। तो गाइज वीडियो को हम यहीं पे क्लोज करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको कंप्लीट जानकारी मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। आपका एक लाइक जो है हमको ऐसे वीडियो बनाने में काफ़ी मोटिवेट करता है।